खरगौन जिले के उन थाना छेतर के ग्राम आचलवारी में एक कॉलेज छातरा का शव संदीद वरिस्थितियों में मिलने से संसनी फेल गई चातरा का शव गाउ से कुछ ही दूरी इस्थित एक टमाटर के खेत में बरामत हुआ है जहां चातरा के कंदे पर बेग भी टंगा हुआ था परिजनों के मुताबिक शातरा घर से कॉलेज जाने का कहका निकली थी लेकिन वापस घर नहीं लोटी परिजन एवं ग्रामेंड हत्या के आशंका जता रहे हैं पुलीस सभी पहली ओपर जाज में जूटी है पुलीस से मिली जानकरी अनुसार सेगाओं विकास खंडे की ग्राम पंचायत आच्छल वाडी में 20 वर्षय चातरा अनिता का शव टमाटर के खेत से बरामत हुआ है सुबग गाओं के बकरी चराने वाले लड़कों ने टमाटर के खेत में शोव देखा मरतिका का शोव देखकर परिजनों को सुषना दी थी जिसके बाद पुलीस भी मौके पर पहुची थी यूती का शोव मिलने की सुषना के बाग बड़ी संख्या में ग्रामिन जन खेत में जमा हो गए थे एएसपी मोहन सीह बारिया के मुताबिक फिलहाल मर्ग कायम कर जाज की जा रही है गटना इससल का भी मौका मौईना किया है मौत्य कार्णों की जाज के लिए टीम गठीत की गई है बीरो रिपोर्ट खरगाउट सेगाउं में एक बीस वरसी बालिका की डेड़ बाडी कल एक टमाटर के खेत में मिली है थाना उन में मर्ग पंजीबत किया जाकर पीम कराय पंजणामा के बाद पीम कराय गया है और सभी एंगल में जाज की जा रही है लड़की गाउं की अभी तक की जाज में सब जाज में ऐसा कोई सी सामय नहीं आया है लेकिन हर एंगल की जाज की जा रही है एलेक्ट्रानिक एनी इन्विस्टिकेशन किया रहा है और मुख्विर तद्र को भी सक्री कर दिया गया है और बहुत जल्दी इसमें कोई कोई कांक्लूजन निकाल दिया जाएगा हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें कर दो झाले जाएगा हमारे से ब्सक्राइब कर दो एक भी स्वेकर दोड़ कर दो दो करें।